वन दे रखा है, नीचे क्या दे रखा है आपका आई, तो वन के लिए लिख सकते हो आप I to the power four divide में आई माइनस वन दे रखा है तो यहाँ लिख लीजिएगा I to the power four divide में आई स्क्वायर प्लस वन दे रखा है तो I to the power four divide में आई के पावर थ्री, और ये भी आपका प्लस है, प्लस वन दे रखा है I to the power four divide में आई टू दी पावर फोर. अब यहाँ पर ऊपर फोर है, नीचे आपका आई है, घटाइएगा यहाँ से यहाँ को तो कितना बचेगा I to the power three minus, यहाँ पे घटाइएगा कितना बचेगा I to the power square, और यहाँ पे घटाइएगा तो सिंपली आई, और यहाँ पे तो बात ही ख़त्म, इसका तो क्या जवाब है, ये दोनों कट के आपका वन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे आप, ये आपका आई के पावर तीन है तो निगेटिव का आई प्लस, सॉरी यहाँ पे प्लस था क्या माइनस था, देख लेना आप क्वेश्चन में क्या था, लेकिन मुझे आप इन, अगर मैं निगेटिव लिख रहा हूँ तो निगेटिव ही होगा, अगर मैं इसको पॉजिटिव कर दूँ तो आंसर शायद कुछ चेंज हो जाए। कर दे पॉजिटिव, चलिए इसको पॉजिटिव करके मैं बनाता हूँ ताकि इसका आंसर जीरो आ जाएगा। हल्का सा मैं इसको चेंज कर दे रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं, मैंने प्लस कर रखा है यहाँ पे। चलिए जैसे ये प्लस होगा तो यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, और देखिए ये आई का स्क्वायर है तो नेगेटिव का वन हो जाएगा यहाँ पे, और ये आपका प्लस का आई प्लस का आई, और ये भी आपका प्लस का वन है तो प्लस का वन। ऐसा इसलिए कर दिया ताकि जीरो आने में थोड़ा आंसर अच्छा लगता है। ठीक है, ये दोनों भी आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, फाइनल आंसर कितना आएगा जीरो। समझ रहे हो ना, मज़ा आ रहा होगा आप लोगों को। अब यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट समझते हैं कि two n plus one time दे रखा है। Two n plus one time का मतलब होता है कि ओड टाइम्स, कितना हो गया बच्चों, ओड टाइम्स हो गया। टू एन प्लस वन का मतलब वन ओड टाइम्स, और इवन टाइम अगर होता, इवन टाइम्स सिर्फ लिखा होता टू एन। आपने इस टेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि representation of odd number and even number का रिप्रेजेंटेशन ऐसे होता है। अब यहाँ पे देखेंगे आप, इसका मतलब यही हुआ ना, टू एन प्लस वन का मतलब कि इसका जो पेयर बन रहा है, पेयर बन रहा है, पेयर बन रहा है, तो एक आपका एक्स्ट्रा रहेगा। दो दो का पेयर बन रहा है ना, तो ओड में क्या होता है, एक आपका एक्स्ट्रा रह जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे आई टू दी पावर यहाँ पर देख रहे हो टू है, तो आई टू दी पावर टू का मतलब कि आई टू दी पावर टू रहने दीजिए फिलहाल के लिए, और यहाँ पे आई टू दी पावर फोर है तो इसके लिए क्या करेगा, आई टू दी पावर फोर का फोर छोड़ दीजिए, प्लस यहाँ पे देखेंगे आई टू दी पावर सिक्स है तो इसमें भी हम लोग डिवाइड लाएंगे फोर से, क्या बचेगा आई टू दी का पावर टू, और इसके पावर आगे क्या होगा, इसके आगे होगा आई टू दी पावर एट होने वाला होगा। क्या होगा, आई टू दी पावर एट होगा। तो जस्ट इसके आगे अगर आई टू दी पावर एट होगा तो हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पर, आई टू दी पावर फोर लिख लेंगे, क्योंकि एट का हम लोग अगर डिवाइड लगाते हैं फोर से तो रिमाइंडर कितना बचने वाला है फोर, और फोर को हम लोग फोर लिख सकते हैं। जैसे रिमाइंडर जीरो होता है तो हम लोग फोर लिख लेते हैं, फिर से प्लस, और इस तरह से कंजिक्यूटिव आगे चलते रहेगा। तो हम लोग को क्या करना है कि ओड टाइम लिखना है, तो ये आपका इवन टाइम हो चुका है, ये भी इवन टाइम हो चुका है। आप यहाँ पर एक बार ले लो और दस ले लो, आप यहाँ पे एक एक्स्ट्रा लेके चलो, टेन लेके लिख लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो टेन के लिए क्या करिएगा, जैसे टेन होगा चार से डिवाइड लगाइएगा तो वहाँ पर चार दूनी का आठ खत्म, बचेगा कितना, दो बचेगा। और हर केस में ऐसा ही होगा, आप देखो कंटिन्यू लिख के तो ऐसा ही होने वाला है। अब यहाँ से हम लोग सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे तो आई का स्क्वायर का मतलब निगेटिव का वन प्लस आई के पावर फोर का मतलब पॉजिटिव का वन, खत्म कहानी इसका। आई के पावर टू है तो निगेटिव का वन, आई के पावर फोर है तो पॉजिटिव का वन, प्लस आगे भी कुछ ऐसा होगा तो आई के पावर टू का मतलब निगेटिव का वन। यहाँ पर देख रहे होगे आप कि आपस में सभी के सभी क्या हो रहे हैं, कैंसिल आउट हो रहे हैं, कैंसिल आउट हो रहे हैं, कैंसिल आउट हो रहे हैं, लेकिन बच रहा है बेचारा कौन, निगेटिव का वन। तो ये जीरो प्लस में जीरो और प्लस में निगेटिव का वन, फाइनली क्या होगा आपका निगेटिव का वन ही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए वैसा ही सिर्फ कॉन्सेप्ट का दे रखा है क्वेश्चन कुछ, I to the power four n plus one है तो I to the power four n लिख लो आप और गुना आई कर लोगे तो कोई दिक्कत नहीं, सॉरी वन है ना तो आप यहाँ पर आई के पावर वन कर लो ऐसे, ठीक है। तो हमने क्या किया, पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, जैसे होता है ना formula x to the power m plus n होता है तो हम लोग लिखते हैं एक्स एम और एक्स एन ऐसा लिखते हैं। तो उसी फॉर्मेट में मैंने इसको बैठा दिया, फोर एन प्लस वन था तो फोर एन गुने वन। अब जैसे ही फोर का मल्टीपल गया तो आई के पावर फोर गया और पावर में फिर से हम लोग एन ले सकते हैं और गुना आई के पावर वन का वन रहने दीजिए, यानी कि आई ही लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर। आई के पावर फोर का मतलब वन, वन के पावर में एन है और गुना बेचारा यहाँ पर सिंपली आई बचा हुआ है। वन के पावर कुछ भी रहेगा तो क्या होगा, वन ही रहने वाला है और गुना आई का आई, ले देखिए कितना बचेगा आपका आंसर, सिर्फली आई। तो इस चीज़ को आप ओरली भी कर सकते थे कि जैसे देखिएगा यहाँ पर फोर का मल्टीपल है तो इसका मतलब ही खत्म हो जाता है, सिर्फ वन बचता, वन ही आंसर हो जाता है इसका, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे I to the power three दे रखा है, that means क्या होगा, ये आपका तो आई हो जाएगा और प्लस में आई टू दी पावर फिर से थ्री दे रखा है तो आप वन बटा में I to the power three करोगे इक्वल टू माइनस का आई का आई रहने दीजिए, प्लस का इस वन के लिए आप लिख सकते हो I to the power four और डिवाइड में I to the power three है ही, इक्वल टू निगेटिव का आई और ये आपका पॉजिटिव, जब घटेगा तो सिंपली क्या बचेगा, आई बचेगा, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचेगा आंसर इसका, जीरो। क्लियर। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। So that I to the power n plus I to the power n plus one plus I to the power n plus two plus I to the power n plus three equal to zero होता है फॉर ऑल एन जो यहाँ पर नेचुरल नंबर का एलिमेंट है। तो यहाँ पर देखेंगे I to the power n और ये क्या है आपका नेचुरल नंबर का एलिमेंट है, तो थोड़ा देख लीजिए, ये समझ लो कि मैं यहाँ पर ऐसा लिख सकता हूँ कि I to the power n, ठीक है, मैंने यहाँ पर कॉमन निकाल लिया तो यहाँ पर बचेगा सिंपली वन प्लस इस वाले पार्ट को अगर लिखते हैं आप तो क्या लिखते हैं, I to the power n और गुना आई लिखते, तो I to the power n तो बाहर निकल चुका है, सिंपली यहाँ पे क्या बचता, वन आई बचता, प्लस यहाँ पे देखेंगे आप तो I to the power n और गुना आई का स्क्वायर लिखते हैं आप यहाँ पर, तो यहाँ पर I to the power n बाहर निकल चुका है, एन बाहर निकल चुका है, बचा कितना, आई का स्क्वायर फिर से प्लस वन। यहाँ पर देखेंगे आप तो I to the power n का एन रहता गुना में I to the power three होता, तो I to the power n अगर बाहर निकल चुका होता अंदर क्या बचता, I to the power three बचता। बस इसी का कैलकुलेशन करना है आपको, I to the power n का एन, वन का वन रहेगा या आई का आई रहेगा और प्लस में आई स्क्वायर है तो ये आपका निगेटिव का वन हो जाएगा, प्लस में आई का क्यूब है तो निगेटिव का आई हो जाएगा। कैलकुलेट कीजिएगा यहाँ पे तो ये दोनों आपका कैंसिल आउट और ये दोनों भी आपका कैंसिल आउट होगा, बचेगा क्या, zero, zero multiply with something totally zero. ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, अब चलिए हम लोग आगे क्वेश्चन देखते हैं। सेम प्रोसेस पे यहाँ भी दे रखा है, कुछ वैसा ही कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे देखेंगे आप <clears throat> I to the power n plus one hundred, तो आप यहाँ पर I to the power n और गुने आई के पावर हंड्रेड कर लीजिए एक साथ, प्लस में I to the power n गुने आई टू दी भी फिफ्टी कर लीजिए, आई टू दी पावर एन गुने I to the power forty eight plus में आई टू दी पावर एन और गुने I to the power forty six कर लीजिए। ठीक है इतना। अब यहाँ पे आप I to the power n common निकाल सकते हो, निकाल लीजिए भाई। और आई टू दी पावर हंड्रेड के लिए क्या करोगे, आप देखोगे हंड्रेड है दे रखा, फोर से डिवाइड लगाइएगा, रिमाइंडर कितना बचेगा जीरो, जैसे रिमाइंडर जीरो बचेगा आप लिख सकते हो आई टू दी पावर फोर। ठीक है, ये तो आपका बाहर निकल चुका है, फिफ्टी है, फिफ्टी में भी डिवाइड लगेगा फोर से, कितना आएगा बारह चौका अड़तालीस, रिमाइंडर बचेगा टू, तो आप यहाँ पर रिमाइंडर टू ले लो, plus I to the power n बाहर हो चुका है, फोर्टी एट है, फोर्टी एट में अगेन डिवाइड लगाओगे आप फोर से, तो बारह चौका अड़तालीस पूरा खत्म, तो कितना बचेगा रिमाइंडर फोर लेके चलोगे, जब भी जीरो आता है रिमाइंडर आप फोर लेते हो। ठीक है, प्लस फोर्टी सिक्स दे रखा है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ग्यारह चौक चौवालीस, बचेगा दो, तो यहाँ पर आई का स्क्वायर कर लीजिए, एन बाहर ही रहेगा, आई टू दी पावर फोर का मतलब one, I to the power two का मतलब निगेटिव का one, I to the power four का मतलब one, I to the power square जो टू दे रखा है इसका मतलब निगेटिव का वन। यहाँ पर देखिए कैंसिल आउट होने वाला है, कर दीजिए, ये निगेटिव पॉजिटिव खत्म, निगेटिव पॉजिटिव खत्म हो गया। जैसे ही खत्म होगा क्या बचेगा, I to the power n multiply with zero, that means totally zero आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, next question, find the value of this, इतना बड़ा दे रखा है, चलो सॉल्व करते हैं हम लोग। यहाँ पर आई टू दी पावर दे रखा है पाँच सौ बानवे यानी कि फाइव नाइन्टी टू, यहाँ पर आप लोग डिवाइड लगाओगे कितना से, फोर से, फोर से डिवाइड लगेगा, क्या कटेगा पूरा, तो पूरा पूरी कैंसिल आउट हो जाएगा। आपको सिर्फ 92 में डिवाइड लगाना है, तो तेईस सौ का बानवे होता है, पूरा पूरी कैंसिल आउट, तो आपको सिर्फ लिखना है आई टू दी पावर फोर, यानी कि पाँच सौ बानवे के लिए सीधे फोर लिख के काम चला सकते हो आप यहाँ पे। प्लस आई फिर से ले लीजिए, यहाँ पर देखिएगा पाँच सौ नब्बे है, तो रिमाइंडर कितना बचेगा आपका यहाँ पे टू बचेगा, है ना, क्योंकि आप सिर्फ लास्ट में बस भाग लगाओगे तो बाईस सौ अट्ठासी खत्म, बचेगा कितना दो। आप चाहो तो पूरा में भी करके देख सकते हो, तब आपको विश्वास होगा कैसे होता है, काम करता है। ये फोर का डिविजिबिलिटी रूल है, सिक्स क्लास में ही पढ़ना था, उसी का मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। ये भी देखिए पूरा पूरी कैंसिल आउट हो जाएगा, कितना बचेगा फोर, प्लस यहाँ पे देखिएगा फिर से कितना होगा आपका रिमाइंडर बचेगा टू, ग्यारह इक्कीस सौ चौवा, इक्कीस सौ चौरासी पूरा खत्म, रिमाइंडर बचेगा टू, प्लस एक पार्ट और दे रखा है यहाँ पर चौरासी वाला पार्ट, ये भी खत्म हो चुका है, तो यहाँ पर भी लिख दोगे आप फोर, रिमाइंडर जीरो बचेगा इसका, इसलिए मैंने फोर लिख दिया। अब बात आया नीचे का, एटी टू दे रखा है तो बीस चौका अस्सी खत्म, दो बचेगा, तो आई का स्क्वायर प्लस आई के पावर फोर प्लस आई के स्क्वायर प्लस आई के पावर फोर और लास्ट में बचेगा आई का स्क्वायर। आप पूरा कर लो, कितना मैं बाहर पर आपको सुनाऊंगा, आप कर लो पूरा से। यहाँ पर माइनस का वन बचा हुआ आपका यहाँ पर। अब इसको सॉल्व करते हैं। आई के पावर फोर का मतलब वन, स्क्वायर का मतलब निगेटिव का वन, फोर का मतलब वन, स्क्वायर का मतलब यहाँ पर स्क्वायर छूट गया, निगेटिव का वन प्लस का वन, डिवाइड में स्क्वायर का मतलब निगेटिव का वन, फोर का मतलब वन, निगेटिव का वन, निगेटिव का वहीं रख लीजिए, निगेटिव का वन, पॉजिटिव का वन और अगेन निगेटिव का वन, बाद में माइनस वन बचा हुआ है। ये दोनों कैंसिल, ये दोनों कैंसिल, यहाँ पर ये दोनों कैंसिल और यहाँ पर ये दोनों कैंसिल। बचेगा क्या आपका, ऊपर आपका पॉजिटिव वन और नीचे आपका निगेटिव वन, बाद में आपका निगेटिव वन इधर है ही। ये दोनों को कैंसिल आउट कीजिएगा काम, तो आपका निगेटिव का वन बचेगा और माइनस यहाँ पर भी निगेटिव का वन है, तो ले देखिए कितना होगा, माइनस का टू, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, देख लीजिएगा, कुछ छूटा तो नहीं ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Express the following in the form of a plus I b, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में आपको यहाँ पर बताना है आपको। तो I to the power nine को आप क्या लिख सकते हो, फोर से डिवाइड लगाओगे सिंपली आई हो जाएगा, plus I to the power nineteen है, कितना होगा, फोर से डिवाइड लगाएंगे तो आपका हो जाएगा ये आपका थ्री पावर में, और आई का मतलब तो आई ही होता है, और I to the power three का मतलब निगेटिव का ही होता है, दोनों आपका यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, आंसर कितना आएगा जीरो। ठीक है, यहाँ पर देखेंगे आप तो आई टू दी पावर दे रखा है थर्टी फाइव, इसके लिए क्या लिख सकते हो, आठ चौका बत्तीस खत्म, रिमाइंडर कितना बचेगा थ्री प्लस वन के लिए आप लिख सकते हो I to the power four लिख दीजिए यहाँ पर, और सिक्सटी फाइव है तो ये आपका कितना जाएगा सोलह चौका चौंसठ, और सिर्फ बचेगा आपका यहाँ पर कितना जाएगा भाई वन। ठीक है, सिंपली क्या बचेगा वन। अब यहाँ पर देखेंगे आप तो I to the power three का थ्री प्लस में यहाँ पर घटाइएगा ऊपर तो ये भी आपका I to the power three बचेगा। I to the power three का मतलब होता है नेगेटिव का आई, एंड ये भी हो जाएगा आपका नेगेटिव का आई, तो ले देखिए कितना होगा टू आई नेगेटिव का, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे सेवेंटी फाइव दे रखा है तो सेवेंटी फाइव का मतलब कितना हो गया। और एक चीज़ और, अगर यहाँ पे आपको ए प्लस आई बी के टर्म में दे रखा है लिखने के लिए तो आप यहाँ पर कुछ नहीं करोगे, ए प्लस आई बी तो जरूर लिख दोगे, लेकिन यहाँ पर दोनों ओवरऑल जीरो है तो जीरो प्लस जीरो आई लिखने का कोई मतलब नहीं बनता, आप ऐसे भी लिख सकते हो। यहाँ पे टू आई दे रखा है तो यहाँ पर आप देखोगे तो ए प्लस आई बी के टर्म में आपको लिखना होगा, तो ए पार्ट यहाँ पर है ही नहीं, यानी कि रियल नंबर वाला पार्ट है नहीं, तो जीरो प्लस में माइनस का टू आई लिख सकते हो, या फिर ऐसे कर सकते हो कि जीरो माइनस में टू आई भी लिख के छोड़ सकते हो, इसका आंसर कोई दिक्कत नहीं होने वाली आपको। अब नेक्स्ट देखेंगे सेवेंटी फाइव के लिए बताइए कितना आएगा इसका रिमाइंडर, खुद से करके देखिए कितना आएगा रिमाइंडर। तो जैसे सेवेंटी फाइव दे रखा है आपको यहाँ पर रिमाइंडर कितना जाएगा, तो आप कहोगे अठारह चौका बत्तीस, अठारह चौका बहत्तर और बहत्तर में गया तीन रिमाइंडर, तो I to the power three plus में I to the power four plus में आई के पावर आई एक चौक चौरासी और प्लस में आपका हो जाएगा बाईस चौका अट्ठासी और रिमाइंडर गया आपका टू। ठीक है, इतना आ गया कैलकुलेशन। आप देख रहे हो कंजिक्यूटिव फोर है, ऐसे भी जीरो हो जाना है इसको। तो I to the power three का मतलब निगेटिव का आई, प्लस में आई टू the power four का मतलब पॉजिटिव का वन प्लस में आई और ये आपका निगेटिव का वन, ये दोनों मिलके कैंसिल आउट और ये दोनों यहाँ पर मिलके कैंसिल आउट हो जाएगा। दे देखिए कितना आएगा आंसर, जीरो हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे आप सेम क्वेश्चन दे रखा है, इसको तो आप पैटर्न की तरह से यूज भी कर सकते हो। इसका आंसर कितना होगा, हमेशा जीरो होता है। एमसीक्यू में बहुत बार पूछ रखा है, एनडीए में, पॉलिटेक्निक में बहुत सारे पेपर में पूछ रखा है। तो आई टू द पावर एन का एन रहने दीजिए, आई टू द पावर यहाँ पर n multiply with one, I to the power n multiply with I का स्क्वायर प्लस में आई टू द पावर एन गुने आई के पावर में थ्री कर लोगे। आई टू द पावर जब एन कॉमन निकालोगे तो यहाँ पर बचेगा आपका वन, ये आपका आई था वन प्लस में आई प्लस में आई स्क्वायर प्लस में I to the power three. Same concept यहाँ पे देखिए रिपीट हो रहा है ना आपका ये, तो आपका वन प्लस में आई माइनस का वन माइनस में आई हो जाएगा, ये आपका cancel out cancel out cancel out, ले देखिए क्या होगा गुना जीरो, और ये आपका आंसर हो गया इतना। ठीक है, शायद ये रिपीट क्वेश्चन मुझे लग रहा है, दो बार शायद बुक में दे रखा होगा। अब यहाँ पे देखिए आई टू द पावर जीरो, तो किसी भी चीज़ के पावर में जीरो गया तो उसका वैल्यू कितना होता है one. I to the power four तो आपका हो जाएगा निगेटिव का one, I to the power four फिर से पॉजिटिव का one, I to the power six का मतलब होता है आई के पावर में हम लिख सकते हैं यहाँ पर टू और इसका मतलब निगेटिव का वन, और ऐसे कंटिन्यू दे रखा है आई के पावर में अठारह तो ये आपका हो जाएगा निगेटिव का वन और प्लस में वन। ऐसा इसलिए हुआ कि मैंने ऑलरेडी बता रखा था कि अगर पावर में अगर इवन टर्म में कंजिक्यूटिव तरह से बढ़ रहा है तो आपका दो पेयर मिलकर जीरो बनाया था, दो पेयर मिलकर जीरो बनाया था। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे positive negative cancel out, positive negative cancel out, और अठारह दे रखा है तो चार चौका सोलह तो खत्म ही हो जाना है, आई के पावर टू बचेगा और टू का मतलब होता है निगेटिव का वन। ये आपका पाँचों का बीस पर खत्म हो जाना है, तो जब जीरो रिमाइंडर होगा तो आप वहाँ पर आई के पावर फोर लोगे और फोर का मतलब होता है वन। तो ले देख के सारे के टर्म क्या होंगे आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे आई टू द पावर में फाइव सेवेंटी फोर है, तो फाइव सेवेंटी फोर का मतलब कितना हो गया, यहाँ पर सब लास्ट का टू डिजिट में डिवाइड लाओगे तो अट्ठारह चौका बहत्तर बचेगा कितना, रिमाइंडर टू, तो आई के पावर टू कर लोगे इसका प्लस यहाँ पे देखेंगे तो उन्नीस चौका छिहत्तर होता है, पूरा पूरी खत्म हो जाना है तो आई के पावर में फोर ले लोगे प्लस ये आपका देखिएगा दो बढ़ गया आपका तो आई के पावर टू बच जाएगा आपके यहाँ पे। सिमिलरली यहाँ पे देखेंगे फिर से यहाँ पर दो बढ़ रहा है आपका, सॉरी <clears throat> यहाँ पर कुछ और होगा ना, बाईस सौ का अट्ठासी, अट्ठासी गया तो बचेगा कितना रिमाइंडर दो, तो यहाँ पर रिमाइंडर आपका टू बचा, ये तो पूरा आपका कैंसिल आउट हो जाना है अट्ठासी, तो रिमाइंडर क्या लेना है फोर, यहाँ पर देखिएगा दो बच जाएगा आपका इक्कीस सौ चौरासी से, तो रिमाइंडर बचा टू। क्लियर है, बस आपको रिमाइंडर से खेलना है आपको यहाँ पे। तो आई का स्क्वायर का मतलब निगेटिव का वन, आई के पावर फोर का मतलब पॉजिटिव का वन, और फिर से आई का स्क्वायर मतलब निगेटिव का वन, डिवाइड में आई का स्क्वायर तो निगेटिव का वन प्लस में वन और निगेटिव का फिर से वन, सारे के सारे टर्म तो एक ही है, एक बार हम चाहो तो पूरा का पूरा कर दो, बच्चे का वन आंसर, लेकिन ऐसा नहीं करना आपको। यहाँ पर वन वन खत्म, ये दोनों कैंसिल आउट कर लो, माइनस का वन बटा माइनस का वन बचा, ये दोनों खत्म, एक बटा एक कितना होगा एक। ऐसे भी कर सकते थे, नहीं तो पूरा का टर्म ऊपर का नीचे का मिल रहा है पूरे के काट दो।
एक बार में कट जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर express the following in the form of, फिर से ए प्लस आई बी के फॉर्म में देखना है आपको। तो यहाँ पर टू आई माइनस में आई स्क्वायर दे रखा है, तो टू आई का तो टू आई रहेगा, इस आई स्क्वायर को लिख सकते हो आप निगेटिव का वन और पूरे का होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर रहने दीजिए, ले दे कितना बचेगा two i minus minus plus का वन और इसका होल स्क्वायर। अब तो आपका फॉर्म बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू इंटू ए इंटू और बी पार्ट के लिए सिर्फ वन, ठीक है, two into A into B negative नहीं है, सिर्फ वन है। अब करो यहाँ पे टू आई का स्क्वायर का मतलब दो दूनी का चार और आई का स्क्वायर का मतलब निगेटिव का वन प्लस वन का स्क्वायर तो वन, और ये हो जाएगा आपका दो दूनी का चार आई, टू आई हो जाएगा। ये आपका हो जाएगा फोर माइनस का प्लस का वन प्लस में फोर आई, फोर माइनस दे रखा है और प्लस का वन तो माइनस का थ्री प्लस में फोर आई, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे वन माइनस आई के पावर फोर है, तो आप क्या करोगे वन माइनस आई ले लो का स्क्वायर ले लो और फिर से आप स्क्वायर ले लो, दो दूनी का चार पूरा जाएगा ना पावर, है नहीं जी। अब इसको आप तोड़ लो ए माइनस बी होल स्क्वायर पर, तो ए का स्क्वायर प्लस में माइन प्लस में जो दे रखा है आपको आई का स्क्वायर, आई का स्क्वायर होगा वन, ए हो गया आपका वन, ए बराबर वन ले लो समझने के लिए, और बी का मान ले लो आप आ, आई सिर्फ, ठीक है। और ये फॉर्मेट हो गया ए माइनस बी, आप माइनस आई मत लेना, ठीक है, ए माइनस बी का फॉर्मेट लेना, तो ए का स्क्वायर आई हो गया आपका बी का स्क्वायर माइनस यहाँ पर लगेगा two into A into B part, okay. तो एक का स्क्वायर तो एक होगा प्लस में एक का स्क्वायर जो यहाँ पर दे रखा है एक्चुअली में ये निगेटिव का होना जाएगा, आई का स्क्वायर सॉरी निगेटिव का वन और माइनस में टू आई का टू आई। अब ये आपका वन माइनस में और पूरे का पावर में क्या है टू तो जो है ही, टू तो आपका लेना ही पड़ेगा, यहाँ पे टू लेके चलो आप, तो one minus one minus two power में फिर से अगेन टू, वन से वन कैंसिल आउट, टू आई का स्क्वायर करना पड़ेगा, तो टू आई का स्क्वायर का मतलब दो दूनी का चार, निगेटिव खत्म, सिर्फ माइनस टू का स्क्वायर करिएगा फोर हो जाएगा पॉजिटिव का, और आई का स्क्वायर का मतलब फिर से माइनस का वन ले लेगा, तो दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का फोर इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। वन प्लस आई के पावर में सिक्स प्लस में वन माइनस आई के पावर थ्री दे रखा है, तो आप इसको लिए क्या करोगे कि आपका जो है वन प्लस में आई, इसका पहले स्क्वायर कर लो आप, ठीक है, और बाद में पावर का थ्री कर लो, दो दिन आ, दो में तीन से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स हो जाएगा ना, प्लस में यहाँ पर जो दे रखा है आपको वन माइनस आई, इसको तो आप रहने दो भाई ऐसे ही। तो यहाँ पर आप फार्मूला देखोगे, एक तो आपका बनेगा फार्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे बनेगा, तो आप इसके लिखोगे ए स्क्वायर प्लस में टू ए बी और प्लस में बी स्क्वायर होता है ना, एक बनेगा यहाँ पर ए माइनस बी के स्क्वायर बी का क्यूब, तो ये आपका हो जाएगा ए क्यू माइनस में B cube, A cube minus B cube minus में थ्री ए स्क्वायर बी और प्लस में थ्री ए बी स्क्वायर होता है फार्मूला, जानते होगे आप लोग, नाइन्थ क्लास में पढ़े होगे।
अब यहाँ पे चलिए तोड़ते हैं इसको, तो ए का स्क्वायर मतलब कि एक का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर मतलब कि आई का स्क्वायर प्लस में two into A into B part और पूरे के पावर में तीन का तीन लगा दो, प्लस ए क्यू का मतलब एक का क्यू, बी क्यू का मतलब आई का क्यू और माइनस लगा के है ना, तो माइनस में आई का क्यू माइनस में थ्री ए स्क्वायर और बी प्लस में थ्री ए और ये आपका बी स्क्वायर, ठीक है, क्लियर। आगे चलिए, एक का स्क्वायर तो आपका एक रहने वाला है, आई का स्क्वायर मतलब निगेटिव का वन और प्लस में टू आई यहाँ पर हो जाएगा, पावर में तीन का तीन रहने दीजिए, फिर से प्लस एक का क्यू तो वन और एक का पावर में तीन है तो ये आपका निगेटिव का आई हो जाएगा, सिर्फ माइनस का माइनस जहाँ का तहाँ, और आई के पावर थ्री के लिए निगेटिव का आई, माइनस में ये आपका three I again I one का स्क्वायर तो वन, ये आपका थ्री आई प्लस में ये आपका हो जाएगा थ्री और आई के स्क्वायर के लिए निगेटिव का वन आपको लेना पड़ेगा यहाँ पे। अब बस इसी को सॉल्व करना है, ये पॉजिटिव निगेटिव कैंसिल आउट, यहाँ बचेगा टू आई का होल क्यू प्लस यहाँ पे आपका वन माइनस माइनस प्लस का आई माइनस में यहाँ पर थ्री का आई और ये भी आपका निगेटिव का थ्री, टोटल कैंसिल आउट होकर यहाँ कितना बचेगा देखेंगे जरा, तो टू आई का होल क्यू मतलब हो गया आपका एट और आई का क्यू का मतलब निगेटिव का आई, दो के पावर तीन का मतलब आठ और आई के पावर तीन का मतलब निगेटिव का आई हो जाता है, प्लस यहाँ पे इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे और यहाँ पे इन दोनों को करेंगे तो वन माइनस थ्री तो लेते कितना बचेगा माइनस का टू, माइनस का टू हो जाएगा और तीन में से एक घटा तो ये भी आपका माइनस का टू आई, ठीक है। अब यहाँ पे आपका है माइनस का एट आई और माइनस का टू और माइनस का टू आई, ओवरऑल देखेंगे तो माइनस का टू माइनस का एट और माइनस का टू मिलकर हो जाएगा माइनस का टेन आई, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे पहले गुना कर लो आप आराम से, तो इन दोनों का गुना कर लेते हैं हम लोग, तो पाँच तिहाई का पंद्रह, पाँच में करेंगे चार से गुना तो पाँच चौका बीस आई, आई में करेंगे तीन से तो ये आपका थ्री आई और आई में करेंगे फोर से तो ये आपका हो जाएगा माइनस का फोर, ठीक है, क्योंकि फोर तो हो जाएगा ऐसे और आई का गुना आई के साथ करेंगे तो आई स्क्वायर और आई स्क्वायर का मतलब निगेटिव का वन, तो यहाँ पर साइन चेंज हो जाएगा इसका। पास में जो आपका बचा हुआ है टू माइनस आई इसको छोड़ दीजिए, पंद्रह में चार घटाइएगा ग्यारह, बीस में तीन जोड़ दीजिएगा तेईस आई, ठीक है, और यहाँ आपका टू माइनस का ही बचा हुआ है। फिर से गुना करेंगे, ग्यारह दूनी का बाईस, ग्यारह में करेंगे आई से तो ग्यारह आई, तेईस में करेंगे दो से तो तेईस दूनी का छियालीस और आई पॉजिटिव, और यहाँ पे करेंगे तो प्लस माइनस माइनस रहेगा आपका और तेईस आई स्क्वायर के लेके नाइन माइनस का वन माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा आपका ये, ठीक है, हो जाएगा ना इतना, गौर से देख लीजिएगा आप लोग। अब बाईस में तेईस जोड़िएगा फोर्टी फाइव हो जाएगा और यहाँ पे प्लस माइनस आया हुआ है घट जाएगा, कितना बचेगा थर्टी फाइव आई, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर कुछ छूट उठ जाए तो आप कमेंट कर सकते हो।
चलिए यहाँ पर देखते हैं आप लोग, आई टू द पावर दे रखा है फिफ्टी सेवन, कितना होगा इसका बताइए ज़रा। चौदह चौका छप्पन, छप्पन खत्म, रिमाइंडर बचा वन, तो यहाँ पर सिंपली आई बचेगा, प्लस आई के पावर में वन के लिए आप लिख सकते हो, आई के पावर में फोर, फोर लिख दीजिए, और आई के पावर में एक सौ पच्चीस दे रखा है तो छः चौका चौबीस खत्म, बचेगा कितना, सिंपली वन, तो यानी सिंपली आई लिख दीजिएगा। ले देखिए कितना बचेगा, ऊपर तो यहाँ पे आई बचा हुआ ना, सिर्फ आई है यहाँ पे, छप्पन खत्म तो I one के लिए आई के पावर फोर लिखा मैंने, एक सौ पच्चीस के लिए लिखा मैंने आई, तो आई का आई प्लस ये घटेगा ऊपर, आई के पावर कितना बचेगा थ्री, आई के पावर में बचेगा थ्री, तो ले देखिए कितना हो गया आई का आई, आई के पावर थ्री का मतलब निगेटिव का आई, ये दोनों कैंसिल आउट होकर जीरो आंसर हो जाएगा इसका। सेकेंड देखिएगा, आई के पावर उन्नीस दे रखा है, उन्नीस का मतलब कितना होता है बताइए, आई के पावर थ्री हो जाएगा ना, चार चौका सोलह खत्म, तीन बचेगा रिमाइंडर, प्लस ये दे रखा है आपको वन, तो वन के लिख सकते हो आप आई के पावर फोर डिवाइड में आपका आई है तो आई का आई रहने दीजिए, और पूरे के पावर में दे रखा है ट्वेंटी फाइव और पूरा का पावर फिर से whole power square, sorry I के पावर थ्री का मतलब निगेटिव का आई, ठीक है, प्लस ये आपका घट जाएगा ऊपर तो फिर से बचेगा माइनस का आई, पावर में पच्चीस पहले ले लो, बाद में लिखना माइनस का आई, और फिर से पावर का स्क्वायर, कितना सारा पावर दे रखा है ना भाई, कैलकुलेट करोगे यहाँ पर माइनस आई का माइनस आई, ये आपका हो जाएगा प्लस आई के पावर में पच्चीस तीन पचहत्तर, और फिर से पावर में टू, पावर में कितना है टू बचा हुआ है, माइनस का आई, और ये हो जाएगा आपका अठारह चौका बहत्तर, तो ले देख के फिर से कितना हो जाएगा माइनस का ही पावर थ्री करना ही पड़ेगा आपको, फिर से एक बार और, एक बार और इंतजार कर लीजिए, और फिर से माइनस का आई, अब जाके फाइनली हम लोग आई के पावर थ्री के लिए माइनस का आई लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आपका अठारह चौका बहत्तर खत्म, पावर बचेगा तीन, अब आई के पावर थ्री का मतलब होता है माइनस का आई, अब पावर में स्क्वायर है तो स्क्वायर, दोनों को ऐड कीजिएगा तो आपका हो जाएगा माइनस का two I, minus I minus मिलकर माइनस का टू आई, पावर में स्क्वायर है पड़ा हुआ आपका, तो माइनस का स्क्वायर कीजिएगा प्लस दो का स्क्वायर कीजिएगा चार, आई का स्क्वायर कीजिएगा माइनस का वन, तो फाइनली मेरे पास कितना आ गया माइनस का फोर, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। एंड फाइनली हम लोग लास्ट क्वेश्चन पे पहुंच चुके हैं। तो आई के पावर सेवनटीन दे रखा है, तो सिक्सटीन तो गया घर, बचा कितना सिर्फ वन बचेगा, तो सिर्फ आई लिख सकते हो यहाँ पे, आई के पावर फोर वन भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। माइनस आई ले रखा है तो आई के पावर फोर डिवाइड में आपका आई, ठीक है, और पावर में थर्टी फोर का थर्टी फोर और पूरे का होल पावर फिर से स्क्वायर, आई का आई रहने दीजिए इसको, ये आपका घटेगा, आई के पावर थ्री बचेगा, तो माइनस आई के पावर थ्री और पूरे के पावर में थर्टी फोर बचा हुआ है आपका, स्क्वायर भी बचा हुआ है, तो आई का आई रहेगा। यहाँ पे करेंगे आप तो गुना कीजिए ज़रा दोनों को, कितना हो जाएगा ये आपका चौंतीस में तीन से गुना कीजिएगा हो जाएगा आपका एक सौ दो, तो लिख लीजिएगा यहाँ पर एक सौ दो, ठीक है, और पूरे के पावर का है। तो आई माइनस एक सौ दो में जब फोर से डिवाइड लाओगे बचा कितना, आई का स्क्वायर बचेगा, पावर में टू का टू रहेगा, ठीक है, और आई और आई का स्क्वायर का मतलब होता है निगेटिव का वन, निगेटिव का वन मिलके यहाँ पर पॉजिटिव का वन बन जाएगा और पूरे का स्क्वायर। अब ये आपका फॉर्मेट हो जाएगा ए प्लस बी वाला फॉर्मेट। तो ए प्लस बी का फॉर्मेट में ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर प्लस में टू ए बी, तो ये आपका जो है आई का स्क्वायर मतलब कि निगेटिव का वन, वन का स्क्वायर तो पॉजिटिव का वन, और इधर आपका टू वाई, ये दोनों आपका कैंसिल आउट हो जाना है, बचा कितना टू वाई बचेगा और यही इसका आंसर हो जाएगा फाइनली। और ले दे के हमारा जो हुआ पूरा का पूरा क्वेश्चन आई पर ख़त्म हो गया। बताइएगा कमेंट करके कैसा लगा आपको, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए तब तक। Thank you.